दोस्तों, time dilation एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके बारे में हमें एल्बर्ट आइंस्टाइन ने अपनी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में बताया था। लेकिन दोस्तों, इस बात में पूरी सच्चाई नहीं है, क्योंकि time dilation के बारे में तो स्वयं brahma जी ने कई हज़ारों साल पहले बताया था और इस time dilation के पीछे की स्टोरी भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो फिर यार, आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि आखिर ये time dilation है क्या और हमारे पौराणिक ग्रंथों में इस time dilation से रिलेटेड क्या मज़ेदार स्टोरी बताई गई है और फिर brahma जी ने इस time dilation को कैसे समझाया है। तो यार, आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो यार, आप इस वीडियो को जल्दी से लाइक करके हमारे चैनल gyanology को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर कर लिया है तो फिर यार चलिए दोस्तों, जल्दी से आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं।
I just wanna go, go, go to the deep end.
तो दोस्तों, चलिए पहले ये जान लेते हैं कि आखिर time dilation है क्या। तो दोस्तों, time dilation एक ऐसी भौतिक घटना है जिसमें टाइम अलग-अलग स्पीड से आगे बढ़ता है दो अलग-अलग ऑब्जर्वर के लिए। जैसे एग्जाम्पल के लिए, अगर आज आप और आपका कोई दोस्त दोनों 20 साल के हैं और फिर अगर आप आज ही एक बहुत ही ज़्यादा फास्ट मूव करने वाली स्पेसशिप में बैठकर पूरे एक साल तक space में चक्कर लगाकर एक साल बाद अर्थ पर वापस आएंगे तो आपकी उम्र तो 21 साल होगी, लेकिन आपका जो दोस्त आपके साथ space में नहीं गया था वो करीब 30 साल का हो चुका होगा। यानी कि टाइम आप दोनों के लिए अलग-अलग स्पीड से आगे बढ़ रहा था जब आप एक बहुत ही हाई स्पीड स्पेसशिप में बैठकर space में चक्कर लगा रहे थे, और इसी चीज़ को ही हम time dilation कहते हैं। और दोस्तों, अब हम आ जाते हैं अपने वीडियो के मेन टॉपिक के ऊपर। तो ये कहानी है एक बहुत ही पावरफुल राजा की जिनका नाम था raja KAKUDMI, और इनकी सिर्फ एक ही बेटी थी जिसका नाम था राजकुमारी REVATI, और ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और टैलेंटेड थी। और जब राजकुमारी REVATI की उम्र शादी करने लायक हो गई थी तब raja KAKUDMI को बहुत चिंता होने लगी कि मैं अपनी बेटी के लिए उसके बराबर का पति कैसे खोज पाऊंगा। और इसी चिंता में raja KAKUDMI अपनी बेटी REVATI को लेकर brahmalok चले जाते हैं ताकि brahma जी उनकी बेटी के लिए एक अच्छा पति खोजने में उनकी मदद कर सकें। तो जब राजा और उनकी बेटी brahmalok पहुंचे तब उसी वक्त brahma जी एक म्यूजिकल परफॉर्मेंस को सुन रहे थे, और म्यूजिकल परफॉर्मेंस के खत्म होने के बाद जब raja KAKUDMI और राजकुमारी REVATI फाइनली brahma जी से मिलते हैं और अपने परेशानी के बारे में brahma जी से बताते हैं तो उनकी बातें सुनने के बाद brahma जी हंसने लगते हैं और raja KAKUDMI से कहते हैं कि जब तक तुम मेरे पास आए हो तब तक पृथ्वी लोक पर तो जो भी लोग तुम्हारी बेटी के लायक हो सकते थे उनके साथ साथ उनकी कई जनरेशन्स भी जा चुकी होंगी। और फिर brahma जी ने राजा को समझाया कि भाई टाइम हर जगह अलग-अलग स्पीड से आगे बढ़ता है और जब तक तुमने मेरा इंतजार किया तब तक पृथ्वी लोक पर 27 चतुर्युग यानी कि करीब 113 मिलियन ईयर्स बीत गए होंगे और तुम्हारी जो भी धन दौलत पृथ्वी लोक पर होगी वो सब समय के साथ खत्म हो गई होगी। और ये सब सुनने के बाद raja KAKUDMI और उनकी बेटी दोनों हैरान हो गए और ये देखते हुए brahma जी ने कहा कि चलो ठीक है, चिंता मत करो और जब तुम वापस जाओगे तब पृथ्वी पर बलराम का जन्म हो चुका होगा और वही तुम्हारी बेटी के लिए सही साथी होंगे। और उसके बाद वापस पृथ्वी पर आके राजकुमारी REVATI ने भगवान Krishna के भाई बलराम से शादी कर ली। और दोस्तों, इस स्टोरी में सबसे इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि time dilation जैसे कॉन्सेप्ट को brahma जी ने कितनी आसानी से समझाया और ये सब बातें हमारे पौराणिक ग्रंथों में कई हजारों साल पहले लिखी जा चुकी है। और दोस्तों, अगर ऐसे वीडियोस आपको देखना पसंद है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर से कीजिएगा। तो फिर तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव टॉपिक के साथ।